Hello everyone, good evening, नमस्कार, जय हिंद। मैं आपका gs एजुकेटर Rohit Kumar स्वागत करता हूं wifistudy studios which is a part of Unacademy. तो शाम के पांच बज चुके हैं और आप जुड़ चुके हो ntpc वाले क्लास में। याद करिए कल हमने पढ़ाया था environmental science, यानी environment science में कई सारे सवाल, आपको बिल्कुल मजा आया होगा कल वाले सेशन में। दिख रहा हूं मैं, मेरी आवाज आ रही है आप तक? मेरी आवाज आ रही है, मैं दिख रहा हूं? अगर मेरी आवाज आ रही है तो जरा कमेंट बॉक्स में दिखाना सर, बिल्कुल आपकी आवाज भी पहुंच रही है, बिल्कुल आप दिख भी रहे हो और आपके कमेंट्स भी मुझे दिखने लगे हैं, क्योंकि अगर मैं दिख रहा हूं तो आपके कमेंट्स भी दिख रहे हैं मुझे। ठीक है, चलिए शुरुआत करेंगे क्लास की। पर्यावरण विज्ञान टू, environmental science यानी पर्यावरण विज्ञान दो। कल हमने पहले लेक्चर देखा था, याद होगा आपको, कल मैंने पहला लेक्चर पढ़ाया आपको। ठीक है बच्चे, चलिए शुरुआत करें। क्लास शुरू करने के पहले फिर से मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे साथ जुड़कर सवालों को समझने के लिए तैयार हैं और सवालों को समझते हुए ntpc अगर आपका टारगेट है तो आप ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ Unacademy पे, जहां पांच हजार सवालों की सीरीज चल रही है चैप्टर वाइज। ऐसा नहीं कि जंबल, बिल्कुल चैप्टर वाइज, और एक चैप्टर से टॉप फिफ्टी सवाल, यानी समझ रहे हो कि क्वेश्चन कहीं भी बचेगा नहीं। बस आप पढ़ने के लिए तैयार रहिए, मैं पढ़ाने के लिए तैयार हूं, जिसमें से पूरा gs चाहे करंट अफेयर्स ही क्यों ना हो, साथ ही साथ आप मैथ्स और रीजनिंग भी पढ़ सकते हो यहाँ, लेकिन रेफरल कोड याद रखना B A B A one zero Baba ten, जिससे आपको दस परसेंट का रिबेट मिले। ठीक है बच्चे, याद रहे आज चौथी लेक्चर थी, तो ऐसा ना हो कि सर समय निकल जाए तब ज्वाइन करें, आज ही ज्वाइन करें बिल्कुल। सवाल नंबर वन कहता है सर कि I R B twenty twenty, I R B twenty twenty concerned with, I R B twenty twenty किससे संबंधित है? यूनिवर्सल हेल्थ केयर, सार्वभौमिक स्वास्थ्य सेवा, ई गवर्नेंस, राइनोसेरस या वैक्सीनेशंस, टीकाकरण। सवाल नंबर वन बताओ क्या होगा जल्दी। आईआरबी ट्वेंटी ट्वेंटी किससे रिलेटेड है? आईआरबी ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो ये राइनोसेरस से जुड़ा हुआ है। किससे? गैंडा से। किससे बच्चे? गैंडा से। अगर वैक्सीनेशन की बात करें तो अभी आपको याद होगा पहला रसिया जिसको मान्यता तो खैर हालांकि मिला नहीं है कि उसने कोरोना का जो वैक्सीन है वो तैयार कर लिया, लेकिन मान ले सवाल तो बनता है कि पहला देश हो गया रसिया जिसने वैक्सीन को तैयार किया है, वैक्सीन तैयार किया है। तो सर आईआरबी ट्वेंटी ट्वेंटी है क्या? ये भारतीय राइनो विजन ट्वेंटी ट्वेंटी कार्यक्रम, इंडियन राइनो आईआरवी, देखो इंडियन राइनो आईआरवी 2020, यही तो था, यही था ना क्वेश्चन। क्वेश्चन देख लो क्या है, आईआरवी 2020 यानी इंडियन राइनो विजन। आईआरवी 2020 की बात करें तो भारतीय राइनो विजन 2020 कार्यक्रम विभिन्न संगठनों के बीच एक सहयोगात्मक प्रयास है, एक सहयोग, एक सहयोगात्मक प्रयास है। अगर ये देख सकते हो इंडियन राइनो बच्चे जो फेमस है कहां, असम। कहां पे? असम का काजीरंगा, असम का काजीरंगा फेमस है किसके लिए? इंडियन राइनो के लिए, भारतीय गैंडा के लिए, भारतीय गैंडा के लिए, इंडियन राइनो के लिए। जिसमें शामिल क्या होगा, कौन कौन शामिल होगा इसे आईआरबी 2020 में? आईआरबी 2020 में कौन शामिल है? तो इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन, असम का वन विभाग, बोडोलैंड क्षेत्रीय परिषद, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया और the US fish and wildlife service, ये इतने डिपार्टमेंट शामिल हैं, इतने लोग शामिल हैं, इतने संस्था शामिल हैं, आप देख सकते हो। ठीक है, आईआरबी 2020 ने 2020 तक, 2020 के लास्ट तक असम में गैंडों की संख्या बढ़ाकर 3000 करने की उम्मीद की है। 3000 करने की उम्मीद की है, बिल्कुल याद रखना, 3000 करने की उम्मीद की है। ठीक है, national park in Assam, Assam में कौन कौन से नेशनल पार्क है बच्चे? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, कल भी मैंने बताया, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क, मानस राष्ट्रीय उद्यान, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान, औरंग नेशनल पार्क, ये सब के नेशनल पार्क कहां? असम में। ये असम में। चलो आपकी बात मान लें, 22 सितंबर राइनो डे यानी गैंडा दिवस सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, चलिए, भारत में प्रथम 2G इथेनॉल बायो रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित की गई है? The first 2G ethanol bio refinery in India setup at which state? Tamil Nadu, Maharashtra, Punjab, Gujarat. सवाल नंबर 2, जल्दी जल्दी जल्दी। तो कहता है भारत में प्रथम 2G इथेनॉल बायो रिफाइनरी की बात करें तो यह पंजाब में है। कहां है बच्चे? पंजाब में। पहला राज्य पंजाब है जहां प्रथम 2G इथेनॉल बायो रिफाइनरी स्थापित की गई है। कहां पे? पंजाब में। किन्हीं का जवाब सही नहीं है, केवल टिंकू जी का जवाब दिखा, सिंपी का भी गलत जवाब भैया।
भारत में फर्स्ट टू जी, अब ये मत समझ लेना मोबाइल वाला two G, four G, five G, Parle G मत समझ लेना। भारत में first two G ethanol bio refinery की स्थापना भटिंडा पंजाब में की गई है। तो किसके मदद से बच्चे? केंद्र सरकार के सार्वजनिक उपक्रम Hindustan petroleum corporation limited HPCL ने इस परियोजना की स्थापना की। किसने किया? एचपीसीएल ने किया। किसने किया? फिर से याद रखना, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। मैं आपको बता दूं, कल 9 बजे मेन चैनल पे 40 का दम और कल शाम को 6 बजे 6 पीएम पे 40 का दम, 40 में 40। भूलना मत जुड़ने के लिए। क्यों? कल है शनिवार का वार, शनिवार का वार याद रखना। सवाल नंबर 3, which of the following is correct, निम्न में से कौन सा सही है? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ओजोन परत को नुकसान नहीं करता है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन से ग्लोबल वार्मिंग होती है, दोनों या कोई नहीं। सवाल नंबर 3, जल्दी बताओ, बताओ जल्दी बताओ कौन सा सही है बच्चे? तो कौन सही होगा? दोनों सही है। क्यों दोनों सही है? देखो आपको याद है सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता तब ओजोन परत को नुकसान पहुंचाता, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन नहीं। बिल्कुल ये खत्म हो गया, यानी सही है ना ये। अब कहता hydrofluorocarbon leads to global warming, ये ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा देगा, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा देगा, यानी दोनों होगा। क्या होगा? दोनों होगा। यहां होता क्लोरोफ्लोरोकार्बन तब आप कहते ये कोई नुकसान नहीं करता हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, ठीक ना। यानी सर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैसों की जगह ले रहा है जिनका उपयोग बड़े पैमाने पर, समझना, ले रहा है, अब ले रहा है, कंडीशनिंग रेफ्रिजरेंट उद्योगों आदि में किया जा रहा था, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन बहुत ज्यादा नुकसान कर रहा था, तो अब क्लोरोफ्लोरोकार्बन की जगह पे हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का यूज किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि इससे हमारा ओजोन, इससे हमारा ओजोन नुकसान नहीं करेगा, इससे हमारा ओजोन नुकसान नहीं करेगा। इसीलिए क्या यूज किया जा रहा है अब? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन यूज किया जा रहा है। समझ में आ गया? समझ में आ रहा है? आगे देखो, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ओजोन परत को नुकसान नहीं करता है। क्यों? यह अत्यंत शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस है जो कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में अधिक खतरनाक है, जो मुख्य रूप से ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। बिल्कुल याद रखना। आगे देखो सवाल नंबर 4, विश्व का सबसे बड़ा और सबसे लंबा स्टील रेल पुल डैश नदी पर जम्मू कश्मीर में बनाया गया। World's tallest and longest steel rail bridge is constructed in Jammu and Kashmir over with, किस नदी पर बनाया गया? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी।
गजेंद्र सब बता चुके बच्चे, इसलिए हम रिपीट ना करें। 16 सितंबर, डॉबसन, स्ट्रेटोस्फेयर, चिनाब नदी पे। तो विश्व का सबसे बड़ा और सबसे लंबा स्टील पुल किस पे बनाया जा रहा है? चिनाब नदी पे। किस पे बनाया जा रहा है ये? चिनाब नदी पे, बिल्कुल याद रखना, किस पे? चिनाब नदी पे, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा ये समझ लो, पुराना नाम नया नाम इंडस, पुराना नाम क्या था? सिंधु, झेलम, चिनाब, ब्यास का ये बिपाशा, वित्सता, चिनाब का अस्किनी, परुसिनी, रावी का सतुदरी, सतलज का। आई बात समझ में? चिनाब का अस्कनी, झेलम का वित्सता, ब्यास का बिपाशा, रावी का परुसनी, सतलज का सतुदरी, ये आपके सामने। विश्व का सबसे बड़ा और सबसे लंबा स्टील रेल पुल चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में बनाया गया है। यह सुरक्षा के दृष्टि, सोचो कितनी जबरदस्त हमने टेक्नोलॉजी यूज की है बच्चे, कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से देश में सबसे सुरक्षित होगा। क्यों? ब्लास्ट प्रूफ पुल है, ब्लास्ट प्रूफ। लगाओ जितना माइंस लगाना है, लैंड माइंस लगाते हैं ना, विस्फोट करते हो लगाओ, कुछ ना होगा, इतने जबरदस्त हैं, बिल्कुल याद रखना। प्रथम विश्व सुनामी जागरूकता दिवस निम्नलिखित में से किस वर्ष मनाया गया? 2015, 2016, 2017, 2018। सवाल नंबर 5, जल्दी। प्रथम विश्व सुनामी जागरूकता दिवस निम्नलिखित में से किस वर्ष मनाया गया? 2016 में। कब मनाया गया? 2016 में। तो बच्चा ये देख सकते हो सुनामी, जलजला जिसको बोलते हैं, यानी समुद्र के अंदर, ओशियन के अंदर जो अर्थक्वेक देखने को मिलता है, ये अर्थक्वेक जाकर सुनामी में बदल जाता है। तो 5 नवंबर 2016 को प्रथम विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। ये है सुनामी। सोचो कैसा फील होता होगा देखने को, देख देखकर डर लगता है। सोचो सुनामी जब आ जाए तो क्या होगा। याद करिए भारत में सुनामी देखने को मिला था, जिससे नागापट्टिनम पूरा तबाह हो गया था, पूरा नागापट्टिनम तबाह हो गया था। याद करिए 2004-5 की घटना है ये, तमिलनाडु, ठीक है।
एक नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन क्या होगा? A renewable exhaustible natural resources, petroleum, coal, forest, mineral. सवाल नंबर सिक्स, जल्दी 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 बताओ क्या होगा। एक नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है पेट्रोलियम, कोल, फॉरेस्ट, क्या होगा? एक नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन की बात करें तो पेट्रोलियम होगा, कोल होगा, वन होगा, खनिज होगा। सवाल नंबर सिक्स बताओ क्या होगा। तो एक नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन की बात करें हो जाएगा फॉरेस्ट। क्यों बच्चे? अगर फॉरेस्ट में जंगल में आग लगा तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? कोल में, लकड़ी यानी कोयला में। क्या होगा? फॉरेस्ट होगा, कन्वर्ट होगा ना। मान लो लकड़ी जल गया, ये कोयला में कन्वर्ट हो जाएगा। कोयला की बात करें, चार प्रकार के कोयला होता है, आपको पता ही है कौन कौन, A B L P, anthracite, bituminous, lignite, peat. चार कार्बन के परसेंटेज के आधार पे सबसे उत्तम एंथ्रासाइट जो केवल भारत में जम्मू कश्मीर में पाया जाएगा। अरे बात समझ में, बिटुमिनस और लिग्नाइट की बात करें तो आपको याद होगा लिग्नाइट कहां पाया जाएगा? ये तमिलनाडु में, जिसे हम ब्राउन कोल कहते हैं, ब्राउन कोल कहते हैं। पीट सबसे घटिया किस्म का कोल माना जाता है ये, ठीक है। सवाल नंबर सात, lichens can be used, lichen को किस रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है? सोर्सेस ऑफ वुड, लकड़ी के स्रोत, इनिशियल वेजिटेशन ऑफ वेस्टलैंड्स, बंजर भूमि के लिए प्रारंभिक वनस्पति, जल्दी, या जल और वायु प्रदूषण के लिए जैव संकेतक, या वायु प्रदूषण की जांच करने के लिए। सवाल नंबर सात, जल्दी। झारखंड में बच्चे बिटुमिनस और पीट पाया जाता है। पूरा बताओ ना, पूरा बताओ, एयर पॉल्यूशन लिखने से काम नहीं चलेगा ना, बताओ। अच्छा, ऑप्शन नंबर चार होगा। बेटा वायु प्रदूषण की जांच करने के लिए लाइकन का इंतजार करेंगे क्या? आप हमें यह बताओ कि वायु प्रदूषण की जांच करेंगे तो लाइकन का लाइकन को लेके आएंगे। अच्छा, दिल्ली में वायु प्रदूषण ज्यादा बढ़ गया भैया, तो जिसने कहा ऑप्शन नंबर फोर, उनके घर से लाइकेन पेश किया जाए, ऐसा है क्या? हाँ, लाइकेन पार्क बना दिया गया आपके घूमने के लिए, कहां पर? उत्तराखंड में। हाँ, ये कह दो कि लाइकेन में सर दो चीज मिला होता है, अलगी और फंगी, ये समझ में आ जाए तो बेटा जल और वायु प्रदूषण का संकेतक है, ये इंडिकेटर है कि भाई यहां वायु प्रदूषण खराब होने वाला है, वायु प्रदूषण खराब होने वाला है। याद रखना ये नहीं होगा बिल्कुल। तो समझने का प्रयास करो क्वेश्चन कहता क्या है।
ऑप्शन दिखा नहीं, वायु प्रदूषण की जांच करने के लिए लगा दिया ऑप्शन नंबर चार। बहुत बढ़िया। सवाल नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन सी दो ग्रीन हाउस गैसों का सही प्रतिशत कुल ग्लोबल वार्मिंग में योगदान देता है? सवाल नंबर आठ बताओ क्या होगा? CO2 40 percent, CFC 30 percent, CFC 14 percent, CH4 20 percent, क्या होगा? सवाल नंबर आठ। तो कौन सी दो ग्रीन हाउस गैसों का सही प्रतिशत कुल ग्लोबल वार्मिंग में योगदान देता है बच्चे? सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन चौदह प्रतिशत और मीथेन बीस प्रतिशत। Option number two is right. तो कहता है सर पृथ्वी के वायुमंडल में प्राथमिक जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, मैं आपको कई बार बता चुका हूं, बता चुका हूं, फिर भी आप याद रखो, मीना का भैया जलवा बहुत है, मीना का बहुत जलवा है। कैसे सर? मी से मीथेन, ना से नाइट्रस ऑक्साइड, का से कार्बन डाइऑक्साइड, जा से जलवाष्प, फिर ओजोन। सबसे ज्यादा अगर मैं बात करूं परसेंटेज के हिसाब से तो ग्रीन हाउस गैस में जलवाष्प होगा सबसे ज्यादा। गैस नहीं बोल रहे हैं हम, परसेंटेज के हिसाब से बोल रहे हैं तो जलवाष्प होगा। आई बात समझ में? तो ग्रीन हाउस गैसों के बिना पृथ्वी की सतह का औसत तापमान 15 डिग्री सेल्सियस होगा, बिल्कुल याद रखना, चौदह पंद्रह डिग्री, चौदह पंद्रह डिग्री। अगर ग्रीन हाउस गैस ना होता तो टेम्परेचर ये माइनस में होता, बिल्कुल याद रखना, माइनस में होता, बिल्कुल याद रखना टेम्परेचर अगर ग्रीन हाउस गैस ना हो, हमें बहुत मदद करता। इसके अलावा एक नई जानकारी आपके लिए मैं बता दूं, शुक्र, मंगल और टाइटन के वायुमंडल में भी ग्रीन हाउस गैस पाई जाती है। शुक्र में भी, मंगल में भी और टाइटन। ये टाइटन किसका उपग्रह है? तो ये सैटर्न का है, ये शनि का है, ये शनि का उपग्रह है। ठीक है, क्लियर है? आ रही बात समझ में? ये आपके सामने परसेंटेज देख लो, सबसे ज्यादा एच टू ओ, जलवाष्प छत्तीस से बहत्तर, सीओ टू छब्बीस परसेंट, मीथेन चार से नौ परसेंट, ओजोन तीन से सात परसेंट। ये आपके लिए। विश्व बाघ दिवस पर जारी एक डाक टिकट में किसका फोटो था? टाइग्रेस, टाइगर्स माया, टाइगर्स मछली, टाइगर्स अमिताभ, टाइगर मुन्ना, बताओ। बाघिन माया, बाघिन मछली, बाघ अमिताभ, बाघ मुन्ना, क्या होगा जवाब? विश्व बाघ दिवस पर जारी एक डाक टिकट में किसका फोटो था?
जल्दी। तो बेटा विश्व बाघ दिवस पर एक जारी एक डाक टिकट में फोटो किसका था? बाघिन माया का। देख लो क्या बात है, ईशानी जी का जवाब दिख गया यार, सही, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। और किसी का? टिंकू का जवाब दिखा, समीर का भी जवाब दिख गया। भारत हिंदुस्तानी, मैडम माया, याद रखना ना, मैडम माया। तो बेटा टाइगर माया और उसकी सावक विश्व टाइगर दिवस पर जारी किए जाने वाले डाक टिकट की विशेषता थी। यह बाघिन महाराष्ट्र के तडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व की थी। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस प्रतिवर्ष उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाते हैं? उनतीस जुलाई को, उनतीस जुलाई को मनाते हैं। क्लियर है? टाइगर से याद आया टाइगर प्रोजेक्ट। टाइगर प्रोजेक्ट कब देखने को मिला? टाइगर प्रोजेक्ट देखने को मिला नाइनटीन सेवेंटी थर्ड, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हिमालयन पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन के साथ कवर किया गया है? सवाल नंबर दस बताओ, सोचना, सोचकर जवाब देना, गलती मत करना। कौन सा राज्य हिमालयन पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन के साथ कवर किया गया? Paschim Bengal, Mizoram, Arunachal Pradesh, all of the above, उपरोक्त सभी। जल्दी। तो बच्चे कौन सा राज्य हिमालयन पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए कवर किया गया? सारे के सारे, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सारा का सारा। मतलब समझ लो कि सर एनएमएसएचई हिमालय पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने, उनकी स्वास्थ्य स्थिति का लगातार आकलन करने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन है। तो कौन कौन राज्य शामिल है जानना चाहिए आपको ना। मिशन में बारह राज्य हैं। मुख्य रूप से जो हिमालयी राज्य हैं, जो हिमालयी राज्य हैं वो शामिल है। पहला जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम, पश्चिम बंगाल। अब यहां पर लद्दाख भी कर दो, लद्दाख भी कर दो, ये दोनों कर दो, यूटी हो गया ना दोनों, ये दोनों यूटी है। जिस समय भारत सरकार ने इसे लाया था, भारत सरकार ने लॉन्च किया था, दैट मीन्स ये इकतीस अक्टूबर 2019 की कहानी है। इकतीस अक्टूबर 2019 की कहानी है, बिल्कुल याद रखना। अब इकतीस अक्टूबर 2019 की बात देखेंगे तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूटी हो गया। तो कैसे याद रखेंगे बच्चे? ग्यारह राज्य प्लस दो यूटी प्लस दो यूटी, ठीक है।
अब हिमालयन कंट्री की बात करें, स्टेट स्टेट की बात करें तो जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड देख सकते हो, सिक्किम है, वेस्ट बंगाल है, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, देख रहे हो ये सारा का सारा हिमाचल, सारा का सारा हिमालयन स्टेट है, सारा का सारा, ठीक है। भारत के निम्नलिखित पौधारोपण फसलों में से किसकी उत्पत्ति कर्नाटक में बाबा बुदनगिरी पहाड़ी से हुई है? नीलगिरी चाय, कॉफी, रबर, ये सभी। सवाल नंबर ग्यारह, जल्दी जल्दी जल्दी। तो भारत के निम्नलिखित पौधारोपण फसलों में से किसकी उत्पत्ति कर्नाटक में बाबा बुदनगिरी पहाड़ी से हुई है? कॉफी। कॉफी की उत्पत्ति हुई बच्चे, कॉफी की। किसकी उत्पत्ति? कॉफी की उत्पत्ति हुई, आपको याद रखना। सवाल नंबर बारह, आकार में घटते क्रम में सौर मंडल के चार सबसे बड़े ग्रह बताइए। कई बार बता चुके हैं और इस बार जो आप देख लो मेन चैनल wifistudy पे मैंने पढ़ाया था। तो आकार में घटते क्रम में सौर मंडल के चार सबसे बड़े ग्रह कौन से हैं? तो आकार में सौर मंडल में घटते क्रम में सबसे बड़ा ग्रह कौन होगा? बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। थ्री, यानी जे सन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का M square, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Earth, Venus, Mars and Mercury. ये आप देख सकते हो, ये पूरा जेसन देख रहे हो, ये जेसन, इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का एम स्क्वायर। माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, असम, त्रिपुरा या मिजोरम? सवाल नंबर तेरह। तो माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप बच्चे असम, और माजुली भारत का पहला आइलैंड डिस्ट्रिक्ट है, आइलैंड डिस्ट्रिक्ट है। तो कहां पे है? असम में है। कहां है ये? असम में है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। कहां पे बच्चे? असम में है। लक्षद्वीप पर कार्यरत हवाई अड्डा निम्नलिखित में से किस द्वीप पर स्थित है? कवारती, अगती, मिनिकॉय, अमिनदीवी। सवाल नंबर चौदह, जल्दी। लक्षद्वीप पर जो कार्यरत हवाई अड्डा है वह निम्नलिखित में से किस आइलैंड पर स्थित है? तो कैसे याद रखेंगे? अगती आइलैंड। लक्षद्वीप की बात करें तो ये कोरल, एक कोरल आइलैंड है। कोरल यानी परवाल भित्ति से जन्म हुआ इसका, परवाल भित्ति से। ये कहां? अरब सागर में होगा।
देखो कितने सवाल बनेंगे। अरब सागर में होगा, टोटल कुल मिलाकर 36 आइलैंड है। लेकिन अगर हैबिटेट की बात करें, आवासीय आइलैंड की बात करें, तो मात्र 9 आइलैंड ऐसा है, 9 द्वीप ऐसा है जिसमें आवास है लक्षद्वीप में। एक आइलैंड बचता है लक्षद्वीप में, पीटली आइलैंड। पीटली आइलैंड वो ऐसा आइलैंड जहां पर कोई भी जनसंख्या नहीं है, लेकिन एक बर्ड सेंचुरी है। बर्ड सेंचुरी कितने पॉइंट बता दिए देख लो, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल याद रखना। लक्षद्वीप की बात करें, हाईकोर्ट ये कहां जाएगा? केरल में। कहां जाएगा? केरल में। ठीक है, तो अगत्ती हवाई अड्डा भारत में लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश में अगत्ती द्वीप के दक्षिणी छोर पर स्थित है। यह द्वीप समूह में एकमात्र हवाई पट्टी जो भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान माउंट एवरेस्ट को घेरता है, कवर करता है? सागरमाथा राष्ट्रीय उद्यान, ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय उद्यान, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान या जिम कार्बेट नेशनल पार्क। सवाल नंबर 15, मजा आ रहा है ईशानी जी। बर्ड सेंचुरी का नाम Peatly, Peatly island, Peatly, Peatly bird sanctuary, Peatly bird sanctuary, ठीक है। सागर माथा नेशनल पार्क, भाई सागर माथा नेशनल पार्क बिल्कुल याद रखना। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये कहां चला जाएगा? ये दोनों उत्तराखंड में। तो सागर माथा राष्ट्रीय उद्यान पूर्वोत्तर नेपाल के हिमालय में एक संरक्षित क्षेत्र है। माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहते हैं, आपको याद होगा, बर्फ से ढके पहाड़ों की प्रधानता, जो हिम तेंदुए, कस्तूरी मृग और लाल पांडा जैसे दुर्लभ प्रजातियों का एक निवास स्थान है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सवाल नंबर 16, प्रसिद्ध क्रूगर राष्ट्रीय उद्यान किस देश में स्थित है? The famous Kruger National Park is located in which country? Kenya, South Africa, Sudan, Tanzania. सवाल नंबर 16, प्रसिद्ध क्रूगर राष्ट्रीय उद्यान कहां पे है? साउथ अफ्रीका में। कहां पर बच्चे? साउथ अफ्रीका में। तो क्रूगर नेशनल पार्क अफ्रीका के सबसे बड़े खेल भंडार में से एक है। या उत्तर पूर्वी दक्षिण अफ्रीका के लिम्पोपो और मपुंगलंग प्रांतों में 19,485 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को कवर करता है, बिल्कुल याद रखना। इससे उन्नीस सौ बासठ में दक्षिण अफ्रीका का पहला राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। उन्नीस सौ सॉरी, उन्नीस सौ छब्बीस में पहला राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था दक्षिण अफ्रीका का, बिल्कुल याद रखना। दक्षिण अफ्रीका से याद आया, आपको याद होगा तीन कैपिटल होते हैं इसके, कई बार पूछा गया। प्रिटोरिया एग्जीक्यूटिव कैपिटल, ब्लॉमफोंटीन Judicial capital, Cape Town legislative capital, और सबसे बड़ा कैप सिटी की बात करें साउथ अफ्रीका का जोहानसबर्ग होगा। क्या होगा? जोहानसबर्ग होगा, बिल्कुल याद रखना। ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है या किस देश का अभिन्न अंग है? Greenland is the largest island in the world, it is in integral part of which country? तो आपको याद होगा ग्रीनलैंड किस देश का अभिन्न अंग है? ये डेनमार्क का अभिन्न अंग है। अरे 1926 है रानी जी, अब मुंह से निकल गया उन्नीस सौ सिक्स टू, नाइनटीन सिक्सटी टू, तो क्या करोगे, फांसी पे लटका दोगे मुझे? भाई गलती हो गया, मैंने स्वीकार कर लिया, सॉरी बोल दिया आपको, फिर से मैं बोल दूं आपको सॉरी। तो ग्रीनलैंड कनाडा के आर्कटिक द्वीप समूह क्षेत्र में आर्कटिक और अंटार्कटिक महासागरों के बीच, आर्कटिक और अंटार्कटिक महासागरों के बीच डेनमार्क का एक स्वायत्त घटक देश है डेनमार्क का। किसका? डेनमार्क का। कौन सा सही है? चिनुक सर्दियों में cold dry wind in winter, mistral local hot wind in mid latitude, Loo local hot wind in western India, या नन ऑफ दी, जिनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 18। तो क्या होगा बच्चे? सब के सब गलत हैं। क्यों गलत हैं? लू उत्तर भारत में, पश्चिम भारत में नहीं। कहां? उत्तर भारत में देखने को मिलता है लू। लू हमें उत्तर भारत में देखने को मिलता है। तो चिनुक मध्य अक्षांशों में स्थानीय गर्म हवाएं, मिस्ट्रल सर्दियों में ठंडी शुष्क हवाएं, लू उत्तर भारत में स्थानीय गर्म हवाएं। बोसेलाफस ट्रागोकैमलस किस प्राणी का वैज्ञानिक नाम है? तो बोसेलाफस ट्रागोकैमलस किस प्राणी का वैज्ञानिक नाम होगा? ये नीलगाय का है। आपके लिए होमवर्क है। क्या होमवर्क है? राइनो का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? गाय का तो पता है, काला हिरन का जो सलमान खान झेल रहा बेचारा, इसका वैज्ञानिक नाम बताना है आपको कमेंट बॉक्स में। तो ये सेशन था आज का, उम्मीद करते हैं सेशन मजा आया होगा, सेशन समझ में आया होगा। वैज्ञानिक नाम बोसेलाफस ट्रागोकैमलस नीलगाय का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है बच्चे, तो ये था लास्ट सेशन। अगर समझ में आएगा तो लाइक ठोकना। अब ntpc का क्रैश कोर्स कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? अभी क्लास है Unacademy पे पांच बजकर पैंतीस मिनट पे। कितने बजे? 5:35 पे क्लास है Unacademy पे, बिल्कुल स्पेशल टॉप 25 यानी 25 सवाल दिखेंगे फिजिक्स के, तब ज्वाइन कर सकते हो Unacademy पे, बहुत मजा आने वाला है। या और अगर मेरे साथ जुड़ना चाहते हो Unacademy पे, जहां 5000 प्लस सवालों की सीरीज चल रही है, बिल्कुल पैसा वसूल, तो आप ज्वाइन कर सकते हो रेफरल कोड बाबा टेन के साथ। इसके अलावे आप ज्वाइन कर सकते हो अपने एसएससी को टारगेट करते हुए, 2020-21 को टारगेट करते हुए, जहां पर मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं। ज्वाइन करने का तरीका सबसे सिंपल, सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, उसे ओपन करें, फिर मोबाइल नंबर अपना डालें, 6 डिजिट ओटीपी जो वेरीफाई करेगा वो करें, फिर 3 लाइन बने होंगे बच्चे यहां, यहां पर अपना गोल सेलेक्ट करना railway एग्जाम, जैसे railway एग्जाम सेलेक्ट करोगे, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद कितने मंथ का, तो मैं हमेशा कहता हूं कि कम से कम बारह महीने, क्यों कई सारे बच्चे ने एक महीना, दो महीना, तीन महीना, भैया कोई फायदा नहीं है। अगर सिलेबस ही कवर ना हो पाएगा क्या फायदा। तो कम से कम बारह महीना, जिसका भी पांच हजार है, जैसा आप रेफरल कोड यूज करते हो बाबा टेन, वो घट कर हो जाता है कितना, पैंतालीस सौ। आप इतना स्पेशल क्लास करते हो, कुछ ना कुछ तो क्रेडिट पॉइंट गेन किए होंगे, वहां से भी आप दस परसेंट फायदा उठा सकते हो। यही वो समय है, ढाई तीन महीने अपने आप को बढ़िया से जी लो। जैसे रेफरल कोड यूज किया, फी घटेगा, आप कैसे पे कर सकते हो, चाहे आपके पास क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जैसे पे कर सकते हो बच्चे। ठीक है, अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। मिलते।